मेरे भाई और बैनों मेरा नाम रितिका मंगलानी है मैं आगरा से हूँ हललुया सिंदी परिवार से हूँ मैं और हिंदुों से हूँ हललुया कोई Christian आकर गवाई देता तो आप कहते हैं ये अपने प्रभू की ये अपने भगवान की कारीफ कर रही है या उसकी गवाई दे रही है पर मैं एक हिंदू परिवार से हूँ मेरे भाई और बैनों हालेलुया हालेलुया मेरा नाम रितिका मंगलानी हालेलुया सरनें से तो जहन जाओगे मेरे बाई और बैनो मेरे जो माममी पापा हैं वो मूर्ती पुजक मेरे सस्राल वाले वो भी मूर्ती पुजक है मैं अपनी गवाई देने से पहले एक छोटी सी प्रात्ना करना चाहते हूँ हम सब अपने सरों को जुकाएंगे उस सर्व शक्तिमान के आगे दन्यवाद दयालू अनुग्रहकारी सर्ग में विराजमान परमेश्वर पिता हम आपके चर्णों तलियाते अबबा परमेश्वर प्रभुजी एक-एक को आपके लहू में धापते खुदावन पिता इस ग्राउंड को आपके लहू में ढापते परमेशर प्रभु जी, खुदावन परमेशर प्रभु जी, एक एक पे आपके अनुग्रेकारी, बलवन ठाथा ने पहे मेरे परमेशर, एक एक को आप चुईये मेरे पिता, पाक रुह तुक पजा ले ले रबी, अबबा तु तर मेरे परमेश्वर प्रभू जी, खुदावन जब ये गवाई बाटी जाए मेरे प्रभू, अबा, सब के हिर्द है खुदावन तू छेद दे खुदावन पिता, हरेक घुट नाटे के, हरेक जबान अंगी कार करे, ये शुमस ही परमेश्वर है, दे लू सामर्थी प्रभू जी, मुझ पे कब जाले अबा, मुझ पे कब जाले अबा, परमेश्वर प्रभू, दे तो मेरी पर बोलने वाले, ओ परमेश्वर अबा, आप होने पाओ मेरे पिता, ओ परमेश्वर प्रभू, अबा, जब आप बोलते हो खुदावन, ये धरती धरती है ओ परमेशर यहुआ तु बोल आ तेरे दादासी सुनते हैं खुदावन परमेशर एक एक को आपके हाथों में देते हैं नास्री येश्यू के नाम से मांगते हैं आमेन हललुया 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 मैं येश्यू की दिवानी हूँ हललुया क्यों मुझे येश्यू से प्यार हो गया हललुया मेरे भाई और बेनो हम परमेशर को नहीं जानते थे हम प्रबू को नहीं जानते थे पर परमेशर हमको जानता था हललुया हललुया बच्पन से ही मैं बिजनस में थी शुरू से बच्पन से ही मैंने बिजनस किया हुआ है और जब मैं शादी करके गई हूँ तो एक महायाजक की परिवार में सबसे बड़े महायाजकों में नाम आता है डाक्टर शंकर नात पीर योगी नात बंद के सबसे बड़े महायोगी व हलेलुया, सच मुच, वो असंबो को संबो करने वाला परमेशद है, हम इसाइयों से नफरत करते थे, हम इसाइयों से नफरत करते थे, मेरे भाई और बहनों, हम मस्वी से नफरत करते थे, पर मस्वी हमसे प्यार करता था, हलेलुया, हलेलुया, क्योंकि उस ती दृष्टी हम पे आ गई, हललुया, तब ही हां मैं यहां पर मौदूद हूँ, मैं अपने बेटे के कारण मसी में आई, हललुया, क्या आप गवाई सुनना चाहते हैं, समय बहुत कम है, पर परमेश्वर जो आप से बोलना चाहते हैं, वो बात आप तक पहुचनी चाहिए, हललुया, मेरे भ मेरी और मेरे पापा हमेशा मंदर में मुझे लेके जाते थे, एक दिन मैंने अपने पापा से पूछा, पापा, ये सुर्ग किसने बनाया, ये आसमान किसने बनाया, ये धर्ती किसने बनाई ये पापा, पापा ने कहा, सब इनीनों बनाया है, जहां मंदर में बेटे थे थ देखर में जाते हैं तो वह ऊतने हैं आपक हो हमेशा इन के लिए सब लेके जाते हैं पर वो हमसे बात नहीं करते है हैं पापा अगर हम धाने वाला भी जिंदा ओना चाहिए हललिया! छोटी उमर में मैंने बोला था. मेरे पापा ने अब भी यहां से बाक तेरी टांगे तोड़ दूगा मैं. आइंदा मंदिर में मता ना. बच्पन से मेरी खोस्ती मुझे मैरा बनाने वाला कौन है? हाललुया यह छोटा सा सवाल फरमेश्वर में आने के बाद मुझे मिल गया हाललुया मेरे भाई और बैनों हम मूर्तियों की पुजा करते और महायाजक की बहू हूं तो मैंने सारी विद्ति विद्याने भाई आगरा के महायाजक हैं सबसे बड़े महायाजकों में नाम आता है मेरे ससुर का पैसों की बहुत ज़्यादा गर्मी हमें चाड़ी गई थी क्योंकि अनाप सनाप पैसे हमारे पास आगरा की आधी मार्केट के मालिक अनाप सनाप पैसा हमारे पात और हमारे जीवन में चांती नहीं थी क्योंकि हमारे जीवन में येशु नहीं था हाललुया आज हम धन्वान है क्योंकि हमारे जीवन में येशु है हाललुया हाललुया बिजनस में हम गोए हुए थे मैं आठ साल तक मैं अपने परिवार में गईच नहीं जैसे ही शादी करके आई हूँ मैं अपने परिवार में ने गई मेरे भाई और मेनों क्योंकि मेरा माई बाप पैसा जो हकीकत है वो हकीकत है मैं आपके सामने रखना चाहती हूँ मुझे कोई शरم नहीं गमंड और एंकार मेरी पहचान थी कि मेरे सामने कोई खड़े नहीं हो सकता हमारे परिवार की ये पहचान थी कि सबसे बड़े धर्मी हम हैं बहुत जादा गमंड था पैसो पे किसी को रथों पे किसी को घोडों पे मुझे अपने नोटों की गड़ियों पे मेरे भाई और मैंनो ये पैसे की गर्मी पूरी उतार दी प्रभू ने आज साह तक मैं मैके ने गई पर एक दिन मेरे पापा की मैंने लाश देखी सपने में कि मेरे पापा मर गए और जो मेरे बड़े मायाजक जो ससुर जी है उनका नाम गुरू जी के नाम से फेमस है अगर आप पता लगाना चाहते हो तो आप पता लगा सकते हैं सिर्फ गुरू जी के नाम से पहचान जाते हैं और मैंने गुरू जी से का गुरू जी वहां रवाना हुई और मैं जब गई, मेरा बेटा आठ साल का है, दोनों मा बेटे हम गए थे, जब हम गए तो मेरी बेन किरन फिलिप अमेरिका में रहती है, उनकी भी पंजाबी चर्थ है, वो भी अतुबात से आई भी थी, उसने एक क्रिस्चन लड़के से शादी की, तभ हम उसे नफरत करते थे, पर वो आई भी थी, फिर भी हमने उसे गले लगाया, पर हमने शिक्कंजा कस रखा था, कि किसी भी रिद्धी से इसको वापस अपने धर्म में लेके आना है, वो बार बार कोशिश करती थी, कि मैं वचन बहू हूं, हम उसकी बोलती बंद कर देते कि क्या वचन सुनाएगी, हम बताते हैं, हम महाय, याजक की बहू हैं, कौन सा श्रास्तर तुझे चाहिए, वो चुपचाप रह गई, उसे मौका ही नहीं दिया, परमेशन ने उसे मौका दिया, किरन ने मौके में चौका मार दिया, हललिया, हललिया, मेरे भाईयो ननो, मैं मार्केट जा रही हूं, संसार की थी, संसार की बाते करती हूं, और मार्केट जा रही हूं, और मैंने अपने बेटा किरन को दे दिया, मैंने किरन, तुमासी है, संबाल, और मेरे बेटे को उसने संबाला, बहुती ध्यान से सुनना, एक वचन काफी है, जीवन को पलटने के दिया मेरे बेटे को मेरी बेहन चर्च लेके चली गई क्योंकि उसने सुना परमेशो के दास राजेश जैन मैनो नाइट चर्च में आए हुए हैं और वो दुर्ग मैनो नाइट चर्च में जब मेरे बेटे को लेके गई परमेशो के दास अपने कलाम के द्वारा परमेशो के ये बच्चा साधारण नहीं है ये तो शेम्वेल बालक के समान भरिश्योकता होगा हालेलुया किरन आत्मा से भरी वही आपकी जानकारी के लिए बता दूँ मेरे बेटा हुआ है जो बेटा था वो मंदर में दिया हुआ दान है जब हमारा एक बच्चा जो बेटा बैदा होत ये नात्पंत की सीट का वारिस है परमेश्व की योजना अलग है परमेश्व की योजनाया अलग है इंसान की जब सोच खतम हो जाती है परमेश्व का काम चालू हो जाता है हललुया मेरे बाईों बेनों और वो आत्मा से भरी हुई मेरे पास आई और कहने लगी दीदी घमंड मत करना एक उलाद पर दूसरा पैसे पर ये दोनों चीजें ऐसे निकल जाती हैं मालूम भी नहीं परता मैंने दोनों चीजों पर घमंड किया था और किरन को मैंने जब बोला क्यों कह रही है तूम खुश नसीब हो वो बोली कि दीदी इसलिए खुश नसीब हो आप क् आपका बेटा आगे चलकर शाह मुहिल बालक के समान भविश्य वक्ता होगा ये तो ये शू का चेला होगा मेरे पहलो तले धरती की सर गई मैंने का मेरे बेटे को कहा लेके गई थी बता तू क्योंकि मैं थर थरा गई थी कि अब गुरू जी मेरी हालत खराब कर देंगे क् मैं गुरू जी की चहुच जही ती बहूं मुझे पेटियों के समान पाला है उनोंने और मुझे बहुत विश्वास करते हूं मैं एक दम थर थरा गई और किरन ने जब मुझे बोला तो मुझे बता रही है मुझे चर्च लेके गई थी और मैंने रोना पीटना चल गया मेर मेरे घर को बरबाद करने वाली ये किरन है मेरे घर में आग लगा दी अच्छा खासा हम खा रहे हैं पी रहे हैं उड़ा रहे हैं सहत पेसे और मेरे घर में अचानक से आग इसने दे दी क्योंकि मेरे बेटे को ये लेके गई अब मेरे ससर को मालूम पड़ा पहले तो मेरे बेटे को गव मुत्र से नेलाएंगे, इसके बाद मुझे भी, फिर कहेंगे, अपनी ये बेहन, इसकी क्रिस्चन है, तो ये भी क्रिस्चन मनने चली है, रोज रोज कितान नहीं मारेंगे, मैं तो जी नहीं पाऊंगी, मैंने रोना चालू किया, मेरे घरवालों ने समझाया, ये बात यहीं दपन कर, किसी को कुछ मत बता, चुचाप चले जा ससराल, किसी को कुछ मत बताना, अब मैके की बात है, दबानी तो पड़ेगी, मैंने दबाई, पर सच्चाई छुप नहीं सकती, हललुया, सच्च तो सामने आना ही है, हललुया, मेरे शोरूम है, आगरा में दो बड़े माँ चुड़ूम है, और मैं वही जूट पे जूट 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 बोलते थे, क्योंकि बिजनस में कोरा जूट चलता है, कोरा जूट, मेरे भी पाप का घड़ा बर गया, और मेरे बेटे की अचानक से तब्यत खराब और मेरे बेटे ही जब तब्यत खराब हुई, उसको हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया, जब चेक अप हुआ, तो सिक्लिन पाई गई, सिक्लिन पाई गई जब एड्मिट ही था, उसको खून चड़ाया गया, खून पानी हो गया, पंदरा दिन के अंदर, समझ में नहीं आ रहा है, यह क्या हो रहा है, कोई कुछ कह रहा है, टोना हो गया, टोटका हो गया, जादू हो गया, किसकी नजह लग गई, किसकी बद्दुआ ही लग गई, समझ नहीं आ रहा है, मुझे इकलोता बेटा है, आगे पीछे कोई नहीं, मेरे प्रॉपटी का वारिस, हर चीज मुसीबत सामने जैसे ही मिर्गी के जटके वो पलंग से जैसे गिरा हमने हाथ पकड़े पैर पकड़े उसके मेरा बेटा कोमा के अंदर चला गया जब कोमा में गया मन बैमान हो गया कहीं मेरा बेटा मर न जाए कहीं मेरा बेटा मर न जाए जैसी दुकान के शक्टल नीचे खुले ही नहीं, हम दोनों बती-बती हर मंदिर में, हर मजजित में, हर गुर्दवाने में जोली फैला के भीक मांगे थे, कोई भी भगवान हो, हमारे लिए आ जाए, हमारा बच्चा ठीक हो जाए, हम उनको ही मानेंगे, मेरे लिए कोई नहीं आया, मेरे लिए हर दर्वाजा बंद हो गया, हर दर्वाजा, हर दर्वाजे पर भीक मांगी, कोई नहीं आया, मेरे बेटा ऐसे वेहोंष पढ़ा हुआ है, आईसी ओं में वेंटि लेटर पर ऐसे पढ़ा हुआ है, मेरे हस्बेंट जैसे बहा निकले, ICO से और मैं अंदर जैसे गई हूँ, मेरा बेटा ऐसे ऐसे, उंगली-उंगल कुछ में फोंच नहीं ला सके, एक उंगली हिलाने के लायक नहीं वो, ऐसे मुर्दों के समान पड़ा, जैसे ही मैंने गर्दन ऐसे की, नैपकिन मैंने गिला किया, मैंने मूँ पोचू, जैसे ही मैंने गर्दन ऐसे की, पूरा खून, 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 कान से ऐसे खून भेहते जा रहा है, पूरी चादर खून, सामने डॉक्तर थे, नर्स थे, आये दोड़ते, मैंने बताया कि यह खून, खून है, जैसे ही यहाँ का खून बंद करने की कोशिश की, तो नाक से खून भेहन समझ में आग्या की अनर्थ होने वाला है, अब तो बस गए हम, मेरा बेटा हाथों से निकल जाएगा, डॉक्टर ने, पूरी कोशिश की इन लोगों ने, जो मेरे बड़े वाले जेट हैं, वो भी बच्चों के डॉक्टर है, बच्चों के स्पैस्ट है, काउंसिलिंग में बड़े वाले भाईया को बुलाए गए, और डॉक्टर साहब हैं, वो उनको बोला गया कि ये बच्चे का ब्रेन खतम हो गया है, ब्रेन डैमेज हो गया इसका, भाईया ने मुझे कुछ नहीं बताया, पर अपनी पत्री और मेरी सासु मा को जैसे बता रहे हैं, मैंने जैसे ही इन्होंने बताया, मैं पागलों के समान, मुझे होश नहीं है, कि मुझे चपल है, कि मुझे चुन्नी है, कुछ नहीं, मार्केट में ऐसे ही दौटे-दौटे मंदिर, आगरा के बीच मार्केट में बहुत बड़ा मंदिर है हमारा, बहुत बड़ा, उस मंदिर में दौरते दौरते पहुचे, गुरु जी सामने बैटे हैं, और मैं हापते हापते बोने, गुरु जी मेरा बेटा मर जाएगा, मेरा बेटा मर जाएगा, डॉक्टरों ने जवाब दे दिया है, मेरा बेटा खतम हो जाएगा, रोते जाओ, मेरे बेटे को बचाओ, मेरे बेटे क जाएंगे इतने बड़े महायाजक है महातांत्रिक हैं वो मैंने उन्ते श्वास किया श्राफित हैं वो लोग जो मनुष्य पर भरोसा करते हैं हाललुया मैंने मनुष्य पर भरोसा किया और धन्य है वो लोग जो परमेशर पर भरोसा करते हैं हाललुया हाललुया हम मंदिर गय मजजिद गए गुर्द्वारे गए पर हम परमेश्व के पास नहीं गए किरन ने सामने से नियोता दिया था कि आपका बेटा इशु का चेला होगा हमने नहीं माना परमेश्व ने मेरी घमंडवरी आखों को नीचा कर दिया हाललुया उची उठीवी आखे उसे प्रसंद नह है वो और बोने लगे बिस बस मुझे दो दिन का टाइम दे देख तेरा लड़का कैसे सामने खड़ा करता हूं मैंने का ठीक है आप कीजिए जो करना है कीजे गुरुजी पर मेरा बेटा सही सलामत आप लाके दीजे और चालू कर दिया जगराता अखंड जो जलाई और अनाते ने मुझे जवाब दे दिया कि कुछ हो गया कुछ हो गया खबर आ गई हॉस्पिटल से कि बच्चा खतम हो गया हम रोते फीट थे हॉस्पिटल को थे दिन के दो बजे मेरे बेटे की लाश दे यो लोगों ने अपनी औरात की लाश उठाई हमने अपने हाथों से कि इतने बागए हम कि अपने बच्चे की हमने लाश ड़ाई। ही रोते पीचते उने बच्चे को लेते को लेते आ हमे अपने घर बड़ा महल है। है पैसे की कोई कमी नहीं पर मुझ जैसा कंगार कोई नहीं है। मेरी ऑनाद ही मेरे हाथों मैं पैसों को क्या खरूँ गी इस पंगले में मैं चाटूंगी क्या मेरी ओलाव मेरे हाथों से निकल गई रोते पीटे हुए हम आये मेरे बेटे की लाश लेके गुरूजी ने कहा ये मंदिर में दिया हुआ दान है हमने जबान दी है कि ये नाथ बनेगा ये खतम हो गया तो भी ये नाथ पंत के समा इसकी समा दी होगी और हमने उस की लाश रखी रात वर उन्होंने कहा रखने के लिए सुबबे को ग्यारा बज़े इसका अंतिम सब्सकार किया जाएगा वो आखरी रात थी मेरे बाई ये बेनों जो मैं अपने बच्चे को देख रहे हूँ इसके बाई मैं कभी नहीं देखूंगी उसको रोते पीटते हुए गिरकर आते हुए ये रे कोई तो आजा है मेरे बच्चे को ठीक करें ये रे कोई तो आजा है रोते पीटते रह गई कुछ नहीं हुआ सब मुझे हता दे रहे हैं मोह निकाल मोह निकाल बार-बार मुझे पकड़के उसके लाश से दूर कर रहा है, उसकी मालिश कर रहा है, मैं उसके पैरों को मैंने देखा, चोटे-चोटे प्राय मेरे बच्चे के मैंने पैरों को पकड़के चुमना चल किया, मैं बार-बार उसके पैरों को चुमो, बार-बार मैं उसके हाथों मैं बहुत बहुत इसके माते को चुमे मेरे बेटे तु एक बर आख को एक बर आख को उसने आखे कोली नहीं मेरे माता पिता भाई बंदू जिसने सुना वो आपस आ गए मेरे पास आ गए मेरे भाई सब आ गए जिसने कबर सुनी संभाई कि रहे पहला बच्चा ही खता हो गया इसका बहुत कोशिश कर रहे थे मुझे समालने की पर अलाज जैसी धंजम पती है क्या कुछ नहीं रोते पीटे रहे रात के बारा बच गया और किरन का नियोर्क से फोन आया और किरन मुझे कह रही है दीदी क्या किया अपने पीटे के लिए मैंने का क्या नहीं किया होगा क्या मुझे कोई कमी है मैंने पैसा पानी के समान भाया हर मंदिर मच्जिद गुर्दवारे में गया अरे तान दक्षिना किये हवन किये अरे मेरा बेटा निकल गया हातों से कहरो गया मत्से अरे मैं कही कि ने रही मैं तो बरवाग हो गई मेरा बच्चा जोड़के चला गया कि मैं तो लुट गई मेरे ली तो कोई नहीं मेरा बच्चा हिए और मुझे बोले लगी दीदी चुपो जाओ अपने आशुपो चुप बिलकुत चुपो जाओ दीदी याद है आपके बेटे के नाम पे भविश्यवानी हुई थी ये साधर बालक नहीं ये शेमुल बालक के समान भविश्यवकता होगा जैसे इसने बोला मेरे अंग-ंग में नाग लग गई और मैंने उंगली उठाई उसके इसका मतलम तू जोटी तेरा येश्यू जोटा और वो खुदा का दास प्रणेश का दास पादरी वो भी जोटा है वो कहने लगी नहीं मेरा येश्यू सच्चा है परक के देख दीदी यहोआ कैसा भला है मैंने का ये कोन है उसने कहा जिसने स्वर्ग को बनाया जिसने प्रित्वी को बनाया जक्का तारणहार प्रमेश्यर प्रबू येश्यू मसिय है पर रखके देख यहोआ कैसा भला है मैंने का इसका मतलब क्या पुलीस का मतलब यही है कि आपका बेटा जंदा हो जाएगा आप कि जाएगी मैंने कहा नहीं तू जूट बोल रही है मैं कैसे विश्वच करूं मेरे बेटे की आफी' सामने मैं कैसे फोन पे विश्वास करूं वर रख्ट यहुना कैसा भला है हललुया खुला चैलिंज देंटिया इसने में सोचने प्रोर कर कर दिया कि एक डॉक्टर ऑप्रेशन थेटर में ऑप्रेट करने के लिए लेते हैं साधार इंसको तो साइन लेते हैं कि जो कुछ हुआ आप जिम्मेदार हो ये इसाई लोग कैसे हैं मरने के बाद भी गैरंटी लेते हैं हलेलुया और मैंने कहा बता मुझे क्या करना पड़ेगा क्योंकि जब ये बोल नहीं थी वचन प्रिठ्वी टलेजी आकाश टलेगा खुदा का वचन कभी ने टलेगा मुझे रंखते खड़े कर दिये इसने ऐसा लगा कोई बिजली आई अंदर घुज गई मेरे हाथ पर ठर ठरा गए और एक तम रंखते खड़े हो गए मैंने का कुछ तो है जूटा इंसान दावा कर ही नहीं सकता कहीं तो सच है तभी ये दावा कर रही है मैंने का ये बता सिंदी हम बिजनेस में है सबसे पहले पूछने है प्रॉफिट कितना होगा फायदा कितना है और मैंने उससे बोला अगर ये सच नहीं हुआ तो मेरा बेटा अगर जिन्दा नहीं हुआ तो किरन तू क्या करेगी बता पुली पैर धोके वापस हिंदू धरम में आ जाओंगी मैं बैबिल छोड़ दूँगी दीदी मैं येश्यू मसी को छोड़ दूँगी अब बता जिन्दगी भर तेरी गुलामी करूँगी मैं मैं आ रही हूं एडिया इतना जबद दस विश्वास असका बस एक पार्टू परक के देख यहुआ कैसा भला है हाललुया मैंने का एक इंसान मर जाता है किरन कई लोगों की मैंने अर्थियां उत्ते होई देखी है किरन कभी वापस नहीं आए बोले नहीं दीदी उनकी भविश्यवानिया नहीं हुई थी ये येश्यू का चेला है साधरन नहीं है ये साधरन है ये शायम वह बालक के समान भविश्वक्ता होगा, तो मतलब होगा, आप करके देखो, मैं आ रही हूं इंडिया, अब मैंने का क्या करूँ, गुरू जी तो मुझे घुटनों पर आने नहीं देंगे, इतने बड़े महायाज़की बहूं है, घुटनों पर हिंदू लोग आते हाललुया, मेरे लिए भी मार्क खोर, मैंने का आप परमेशा का तू सच्चा है, तो कर के दिखा, मेरे बेटे के लाश के सामने करमों पे हाथ देके बैठे थे, आज लाइफ देख रहे हैं गुरू जी, गुरू जी सुन रहा है गुरू जी, ये जीती गवाई में दे रहे हाललुया, क्योंकि मेरा अबा सुन रहा है, हाललुया, और मैंने गुरू जी से का जाके कहा, गुरू जी, आप मत रो ये, मेरा बेटा जिन्ना हो जाएगा, और मुझे ऐसे देख रहे हैं, पागल हो गई है क्या, इसको सदमा लग गया गया, सब लोग खुसुर खुसुर क करना चालू कर दिये, ये पागल हो गई है, इसको सदमा लग जया, बहकी बहकी बाते कर रही है, मुझे लग जया कि सब मुझे पागल समझ रहे हैं, गुरू जी कहना है, जा उपर रूमे जाके सोजा, मैंने का नहीं, मैंने का सिर्फ 15 मिर्ट मुझे दे दो, बोले कोई ज दूसरा मरने वाले के अंदर सांस नहीं डा सकता, ये दोनों चीज मेरे हाथ में नहीं है, इसका मतलब जीवन और मिर्ट्यू मेरे हाथ में नहीं है, जीवन और मिर्ट्यू मेरे येश्चू के हाथ है, हललुया, हललुया, और मेरी बहस काफी हुई, और 15 मिनिट मैंने का, अगर पंद्रा मिनिट नहीं दिया, तो ये लाश नहीं उठेगी, समझ लीजी आप, इस बेटे को मैंने पैदा किया है, सबसे पहला हक मेरा आई, इस लाश को कोई छू नहीं सकता, उले इसका मतलब, तु मेरा मूँ काला करेगी, कि मेरे मूँ पे काला तीका लगाएगी, मै अब भी जिद्धी, मैं भी जिद्धी हूँ, अब मैं देखो मेरे बेटे को कौन छू सकता है, अब काला हो या पीला, मुझे पंद्रा मिनिट चाहिए, बोले कल पेपरों में नाम आएगा, टीवियों में आड आएगी, ये तो मेरी इजट का जनाजा निकाल देगी, मैंन मैं का कुबूल ठीक है, मुझे मंजूर है, मेरे एफबेंड मी मेरे साथ, और मैंने दर्वाजा बंद किया, और मुझे चिलाना चालू कि ये, किस दिमाग की मुझे जोते हैं, मैंने किरने कहा, कि उनका प्रेट जिलना है, वो अंदोगता है, कोडियों को शुद करता है, वो लंगलों को चिलाता है, बहरों को शब्द सुनाता है, वो मुर्दों को चिलाता है, हललुया, और चिनान रचे, किरन का दिमाग ठिकाने करूँगा, तेरे बाप का दिमाग ठिकाने करूँगा, तेरी मा करूँगा, सब पैठे हैं, सब का दिमाग ठिकाने करना, सब का, पर एक बार मुझे 15 मिट दे दो, सिर्फ मुझे गुटनों पे अपने पापों का अंगीकार करने दो, मुझे बोले ठीक है, अपने मरे हुए बेटे पे हाथ रख, सर पे हाथ रखाया, और का कसम खा अपने बच्चे की, अगर ये नहीं उठा, चुपचाब लाश उठाने द मैंने का एक शर्त ये भी है, आप पे, कि खुद की अउलाद आपकी भी है ना, आप भी गुटनों पे आओ, और वो भी गुटनों पे आए, मैं भी गुटनों पे, अब मैंने पहली प्रात्ना की, मुझे प्रात्ना करने कभी नहीं, मैंने की नहीं है, आरतिया की ये घंट को बनाया प्रभू आपने हम को बनाया है पिता प्रभू वो कहती है कि आप जीरते खुदा हो आप अंदों को आखे देते हो कोडियों को शुद्र करते हो बीमारों को चंगा करते हो लंगलों को आप चलाते हो प्रभू कोडियों को आपने शुद्र किया सब कुछ किया लिया प्रभू मेरे बेटे को आप जीवन दो मैंने एक चैलेंज कर दिया प्रात्ना करते करते मैंने का प्रभू ये शुमसी आपके दास वो पास्टर साहब आये थे और उन्होंने भविश्यवानी की की मेरा बेटा साधान बालत में तो कैसे मर गया क्या तू जूटा है ये तेरा कलाम सच्चा है और तेरा दास सच्चा है प्रभू तू साबित कर आज हम सब सिंधियों को देखना है कि तू जीवता खुदा है प्रभू तू मेरी खाली जोली तू भर मैंने एक जोली फैलाई और भीक मांगी गिरगडाया प्रभू मेरी खाली जोली तू भर हाललुया मेरे भाई और वेनों आशूंसे प्रात्ना की पवित्रात्मा जब हम पर आता है आहे हैं भर भर के प्रात्ना गत्ते रो रो के प्रात्ना की मेरी आखे खोली तो दुंदला दिखाई दे रहा था मेरे बेटे की लास्ट ही मुझे लगा हाथ लाया इसने और मैंने अपने हस्बेंट से कहा मेरे बेटे ने हाथ लाया है उन्होंने कहा नहीं नहीं तुझे वहम हो रहा है मैंने कहा नहीं नहीं देखो आप जाके लास्ट पढ़ी हुई है ऐसे उठाया कफर जादा लग धली धकी भी थी ऐसे उठाया बोला देख कुछ है कुछ नहीं है ऐसे बस मुर के आए और मेरा बेटा ऐसे हाथ लाया और ऐसे पल्टा और उठके खड़ा हो गया हललुया बला यश्रमसे की हललुया सच मुछ यिश्व जिन्दा खुदा है मेरा बेटा जब खड़ा हुआ मेरी बुलंद आवाज बंध हो गई मैं चीक ना चा रहे हूँ मैं चीक ने पा रहे हूँ मेरे हस्बेंट पीछे पीठ है और बेटा ऐसे खड़ा हो गया और ऐसे चल के आ रहा है हललुया मैं अपने हस्बेंट से कह रही हूँ पीछे मुड़ो देखो क्या है जब वो पुड़े ऐसे मुड़े और देखा उसकी भी हवाएं गुलो गई और चीक रिखल गाई अरे बाब रे इसका मतलब ये शुमसी परमेश्व रहे मेरे बेटी को हमने पकड़ा ऐसे चूमना चालू किया कूदना चालू कर दिया हाललुया हमारे विलाप को नित्य में बदला ये शुने हललुया मेरा बेटा आगे चल कर आके कह रहा है मम्मी क्या कर रहे हो क्या कर रहे हो पूरा तेल लगा हुआ है अजवाइन अजवाइन और तेल से मालिश कर रहे है मम्मी गर्मी लग रही है ये क्या किया मेरे सामने ये क्या कर रहे है मुझे गर्मी लग रही है मुझे गर्मी पसीने में से लफपत हो रहा है ये गर्मी क्या थी मेरे भाई और बेनो ये गर्मी धदकती आख थी पवित्रा आत्मा की आख सक्च मुझ जिसे येशू छूता है उसकी जिंदगी पलकती है हाललुया और हम येशू के दिवाने हो गए हाललुया क्योंकि मुझे येशू से प्यार हो गया हाललुया हाललुया वो दिन और आज दिन हम येशू के दिवाने हैं हाललुया मेरे भाई और बेनो ये घड़ी बहुत जल्डी जल्डी भाग रही है और मेरे जीवन में जबा दस गवाईया है सुनना चाहेंगे आप जब परमेश्व की में दीमानी हुई परमेश्वन ने स्रिम मुझे एक ही कहा बात मेरे लिए तू खड़ी हो जा हाललुया मैंने का प्रभू मुझे कुछ नहीं आता बोले ठीक है कुछ नहीं आता स्रिम मेरे नाम से तू खड़ी हो जा हाललुया इश्व के नाम में सामर्थ है इश्व के नाम में चंगाई है इश्व के नाम में छुट कर रहा है मेरे भाई और मैंनो मेरे जीवन में गवाहों का बादर ठेराया है उस खुदा ने हाललुया जहां तुम पैर रख दोगे वहां जै का जंडा ले रहेगा क्योंकि तम मेरी संतार हो हमारा परमेशत जैवल्त परमेशत है हललिया हमेरे गेरे की संतार नहीं हम सर्वशक्तिमान की संतार है जिसने अकाश पृत्थी को बनाया उसका नाम सेनाओ का यहुआ है हललिया हललिया सेनाओ का यहुआ है उसका नाम सेनाओ का यहुआ है ऐसे इने इस सुभाज की लाके बोलता है यहोबा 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 जिन्दा कुदा वो हमारा बादेशा वो हमारा बादेशा वो हमारा बादेशा यहोवा सब खड़े हो जाएंगे आखों को बंद करेंगे और उसको कहेंगे उसकी वह यहूवा